नमस्कार, मैं हूँ सुप्रिया और गंगा के किनारे आज मैं खड़ी हूँ और सुहानी सुबह है ये देवभूमि की। और आज हमारे साथ बहुत ही खास मेहमान योग ऋषि Ashutosh Ji Maharaj मौजूद हैं। आशुतोष जी, आपका बहुत बहुत स्वागत है।
नमस्कार सभी।
देखिए, गंगा का घाट हो, गंगा का किनारा हो और इतनी अच्छी सुबह हो और साथ में हमारे साथ योग ऋषि मौजूद हो तो यह सुबह बहुत ही ज़्यादा और सुहानी हो जाती है। तो आशुतोष जी, सबसे पहले मैं यही जानना चाहूँगी कि गंगा के किनारे अगर योग किया जाए तो इसके क्या मायने और इसके क्या फ़ायदे होते हैं?
देखिए, निश्चित रूप से जो योग की बात हम जब करते हैं तो योग बतलाया गया है कि खुले स्थान में करें, जहाँ पर प्राणवायु का, प्राण ऊर्जा शक्ति का, जीवनी शक्ति का संचार हो। और यह गंगा के किनारे तो निश्चित रूप से देवभूमि गंगा जी का किनारा, तो जो ऊर्जा शक्ति है वह निश्चित रूप से बढ़ जाती है। और यह ऊर्जा शक्ति जब बढ़ जाएगी तो डेफिनेटली उस स्थान पर जहाँ पर प्राणवायु, प्राण ऊर्जा शक्ति जब बढ़ेगी तो उसका लाभ ज़्यादा मिलेगा, रैदर देन कोई बंद जगह पर और जहाँ पर बिल्कुल सफोकेटेड प्लेस में करना और गंगा जी के किनारे तो कई गुना ज़्यादा इसका लाभ मिलता है।
जी, तो महाराज जी, जैसे कहा जाता है सुबह सुबह योग करना बहुत ही अच्छा होता है, तो इसका क्या कारण है?
देखिए, प्रातःकालीन सूर्योदय के समय जब हम देखते हैं कि जब हम योग करते हैं उस समय का जो ऑरा फील्ड है, जो एनर्जी फील्ड है, वो सबसे ज़्यादा होता है। व्यक्ति करने वाले का चित्त भी शांत होता है, वातावरण में सब कुछ स्थिरता की ओर रहता है, तो वह हमारे चित्त को स्थिर करता है। इसीलिए जो योग का मूलभूत उद्देश्य है स्थिर सुखम आसनम, स्थिरता चित्त की हो चाहे स्थूल शरीर की हो या मन की वृत्ति की हो, यह कैसे स्थिर हो, शांत हो। तो जब शांत जगह पर करेंगे तो शांत होगा, अशांत जगह पर करेंगे तो अशांत होगा।
तो मतलब आप कह रहे हैं कि योग करने के लिए एक शांत जगह और अच्छा वातावरण ज़्यादा ज़रूरी है।
निश्चित रूप से जैसे आप देखते हैं कि जो व्यक्ति जिम कर रहा होता है तो जिम में लाउड म्यूजिक होता है और बच्चे जब जिम करके आते हैं तो उनका भी एनर्जी लेवल ज़्यादा होता है, लेकिन उस समय वह इतना ज़्यादा होता है कि उनकी भुजाएं फरफराने लगती हैं, वो उनकी बर्दाश्त करने की क्षमता, सहन शक्ति घट जाती है। परिणामतः क्या आता है? क्रोध। और उस क्रोध में अक्सर मैं दिल्ली एनसीआर में, महानगरों में देखता रहता हूँ कि जब भी किसी की गाड़ी आपस में सट जाए, एक दूसरे को लोग बर्दाश्त नहीं कर पाते और, और लड़ाई झगड़ा शुरू हो जाता
तो जो भी देख रहा है हमें, मतलब योग और जिम में बहुत अंतर है। योग से शांति आती है और जिम करने से कहा जा सकता है कि
है। माइंडसेट को एग्रेसिव करता है, वो एग्रेसिव बनाता है, वह शांत नहीं करता है।
जी जी अच्छा।
यह सत्य है। वह केंद्रित तो कर सकता है कि अपने शारीरिक स्तर पर, लेकिन उससे मल्टीपल बेनिफिट्स जो लोगों को मिलना चाहिए वो नहीं मिल पाता।
तो महाराज जी, हमने ये देखा है कि आजकल हीलिंग पावर बहुत ज़्यादा लोग कर रहे हैं, ऐसा करते हैं कि अपने आप को खुद को हील करना बहुत ही अच्छा होता है। तो कुछ ये जो हीलिंग पावर है इसके बारे में थोड़ा विस्तार।
देखिए, यह विस्तार से इसमें सिर्फ छोटी सी बात है ये कि योग अपने आप में हीलिंग करता है।
ठीक है।
चाहे जब हम बात करें तो मंत्रा हीलिंग की, चक्रा हीलिंग की, तो यह सब आपस में इंटरकनेक्टेड है, लेकिन लोगों ने इसे अपने अपने ढंग से अलग-अलग हिसाब से एक पैकेज बना दिया कि मैं मंत्रा हीलर हूँ, मैं चक्रा हीलर हूँ, लेकिन यह सब कुछ इसी वैदिक सिस्टम का छोटा-छोटा पार्ट है।
अच्छा।
और यह योग में, मंत्र जाप में यह सब उसकी शक्ति है जो यहाँ पर आप देख रहे हैं कि चा-, चारों ओर जो यह लोग जो यहाँ पर दूर दूर से आकर के गंगा जी के किनारे और जो जप कर रहे हैं, करवा रहे हैं, यह उसका मल्टीपल बेनिफिट्स देता है।
जैसे आपने अभी बात मंत्रा हीलिंग की, चक्रा हीलिंग की, तो मैं ये जानना चाहूँगी कि इसको आप अच्छे से एक्सप्लेन करें कि सबसे पहले आप बताइए कि मंत्रा हीलिंग क्या होता है।
देखिए, जब हम बात करते हैं मंत्र की, तो मंत्र की एक शक्ति है। जैसे ब्राह्मण लोग, आचार्य लोग जब जप क-, करते हैं तो करने से पहले पूजन विधि है जो संकल्प कराते हैं। तो जो वह संकल्प है कि क्या पर्पस क्या है उसका जाप करने का। अक्सर यह सवाल उठता है कि क्या जब हम ब्राह्मण को भोजन कराते हैं या पूजा करते हैं तो क्या हमारे देवलोक में जो पितृलोक जो लोग हैं, क्या उनको यह मिलता है क्या पितरों को?
हमारे मित्र हैं। जी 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 जी।
क्या वह जप करने की शक्ति मुझे मिलती है या ब्राह्मण करते हैं तो सिर्फ उन्हीं तक रहती है? तो यह संकल्प के माध्यम से, जो संकल्प का मंत्र है उसके माध्यम से, जैसे पहले भी यह रहा है कि दूर संचार के माध्यम से जो हम आज यह बोल रहे हैं ये टेलीकास्ट हो रहा है, जो हम मोबाइल फ़ोन पर बात करते हैं ये हो रहा है। तो हमारे पूर्वज ऋषि मुनि ने पहले ही इसे टेलीपैथी का नाम दिया कि हम यहाँ से दूर बैठे-बैठे संत लोग हीलिंग करते थे, लोगों को अपनी ऊर्जा शक्ति देते थे, आशीर्वाद देते थे। यही आज यह पूजा के माध्यम से, संकल्प के माध्यम से, जप के माध्यम से उस एनर्जी को, उस संकल्प को हम देते हैं जिस प्रकार से टेलीपैथी में जाता था।
अच्छा, तो ये मंत्रा हीलिंग के बारे में है। और मंत्रा हीलिंग करने से और उसके क्या-क्या पावर्स होते हैं?
देखिए, हमारे शरीर में सात चक्र हैं, मूलाधार, स्वाधिष्ठान, मणिपुर, अनाहत, विशुद्धि, आज्ञा और सहस्त्रार चक्र। जो कुंडलिनी शक्ति की बात जब हम करते हैं तो जब व्यक्ति का कोई भी सात चक्र हैं और मॉडर्न मेडिकल साइंस इन्हीं चक्रों को ग्लैंड्स के बारे में बताया है, जो चौदह ग्लैंड्स हैं। तो मॉडर्न मेडिकल साइंस के हिसाब से जो ग्लैंड्स हैं और हमारा जो एंशिएंट जो सिस्टम है, जो योग विज्ञान है, जो मंत्रा हीलिंग, जो मंत्र की शक्ति है, यह उसी को चक्रों के माध्यम से आइडेंटिफाई किया हमारे ऋषि मुनियों ने। और जब हम मंत्र जाप करते हैं पार्टिकुलर उस चक्र का, तो वह हीलिंग प्रोसेस शुरू होता है, उस ऑर्गन को हील करता है और व्यक्ति संपूर्ण आरोग्यता को प्राप्त करता है।
अब देखिए, मैं आपसे इस पे ये सवाल पूछूंगी क्योंकि आजकल मॉडर्न ज़माना हो गया है और अगर मैं बात करूं मंत्रा हीलिंग की या कोई भी हीलिंग पावर की, तो ये बहुत ट्रेंडिंग चीज़ है और युवाएं इसमें जा रहे हैं। अगर मैं बात करूं और आपको बताऊं कि गोवा में मंत्रा हीलिंग के बहुत बड़े-बड़े शिविर्स भी लगते हैं और युवा वहां पहुंचते भी हैं। तो मैं पूछना चाहूँगी और दर्शकों को भी आप बताइए कि मंत्रा हीलिंग को मंत्रा तंत्रा से जोड़ के देखा जा सकता है, देखा जाता है, इसमें में जो बात है उसको थोड़ा सा क्लियर करिए।
देखिए, यह जो यंत्र है, जो मंत्र है, जो तंत्र है, इसको पार्टिकुलर शाब्दिक मीनिंग से समझा जा सकता है कि यह तंत्र क्या है। आजकल लोग तंत्र के नाम पर तांत्रिक को समझने लगते हैं, लेकिन जैसे राजतंत्र है, प्रजातंत्र है, तंत्र मीन्स सिस्टम।
जी जी जी।
तो यह जो सिस्टम है हमारे बॉडी के भीतर, जो बॉडी माइंड सोल है, इसको समझने के लिए जो शरीरस्थ चक्र हैं, इसका जो बीज मंत्र है, जो सीड मंत्र है, उसका, उसके लिए एक यंत्र है, उसकी आकृति है, उसकी बनावट वैसी है, उसकी संरचना वैसी है। जब हम पार्टिकुलर उस मंत्र का जप करते हैं उस उन चक्रों के लिए, तो यह हीलिंग प्रोसेस को बढ़ाता है। उसकी आकृति का ध्यान करके यंत्र के माध्यम से यह प्रभावशाली है। लेकिन जब तंत्र की बात आती है तो तंत्र का मतलब जो आजकल तथाकथित लोग अपने अपने आप को सजाए हुए मार्केट में रखे हुए हैं कि मैं तांत्रिक हूँ, यह तंत्र तो एक सिस्टम है। जो सिस्टम कोई भी व्यक्ति, हमारे आचार्यगण, सिद्धगण, जितने भी जो ऋषि महापुरुष हैं, यह उस सिस्टम को देते हैं कि जिस सिस्टम के माध्यम से आसानी से समझा जा सकता है, इसके लाभ को लिया जा सकता है, लेकिन सहजतापूर्वक, सरलतापूर्वक। लेकिन तंत्र के नाम से अक्सर लोग डर जाते हैं।
हाँ, वही मैं क्लियर करना चाह रही थी। तो अब इसके बाद आप थोड़ा सा चक्रा हीलिंग क्या है उसके बारे में बता दीजिए।
देखिए, अभी जैसा मैंने बतलाया कि सात चक्र हैं, इसी को मॉडर्न मेडिकल साइंस ग्लैंड्स कहते हैं। जब व्यक्ति अस्वस्थ होता है, किसी को यदि डायबिटीज हुआ है, तो जो इंसुलिन नाम का ये हार्मोन का जो सेक्रेशन है वह बंद हो गया। वह एक्टिव कैसे होगा? मॉडर्न मेडिकल साइंस के पास ऐसा कोई मेडिसिन नहीं है कि उसको एक्टिवेट कर दे। लेकिन अक्सर जितने योग के आचार्यगण हैं वह यह प्रमाणित करते हैं कि निश्चित रूप से ठीक होता है, यानी उस ग्लैंड्स को एक्टिवेट करना है तो पार्टिकुलर उसके लिए आसन है, प्राणायाम है, मुद्रा है, बंध है, सूर्य नमस्कार है और मंत्र की शक्ति है, इसके साथ जप करके व्यक्ति उस ग्लैंड्स को, उन चक्रों को ठीक कर सकता है और पूर्ण आरोग्यता प्राप्त कर सकता है।
चक्रा हीलिंग की अगर पूछा जाए तो क्या-क्या पावर होती है? जैसे कहा जाता है कि योग करने से मन शांत होता है, एक चित होता है, ऐसे ही अगर चक्रा हीलिंग की बात करें तो उसकी क्या पावर है?
देखिए, चक्रा हीलिंग में जब हम बात, जैसा इस सात चक्रों के बारे में मैंने बतलाया, तो जो अनाहत चक्र है, यहाँ से हमारे विचार आते हैं। यह विचार जब उठ करके हमारे इस चक्र पर जब आता है, सहस्त्रार पर, तो वह व्यक्ति अंतर्द्वंद में न रहे। चक्रा हीलिंग का यही प्रभाव है कि अंतर्द्वंद भीतर का खत्म हो जाता है, चित्त शांत हो जाता है और मन के जो आवेग हैं, जो काम, क्रोध, लोभ, मोह, राग, द्वेष, ईर्ष्या, वैमनस्यता, यह संपूर्ण दुर्गुण दुर्भावनाएं सब मिट जाती है। व्यक्ति समता की स्थिति में आके स्थिर हो जाता है।
जी आ, ये तो बिल्कुल सही बात है क्योंकि आप सभी ने योग के बारे में बहुत सुना होगा, लेकिन जो हीलिंग पावर्स हैं वो व्यक्ति के जीवन को बहुत ही ज़्यादा अच्छा बना देती हैं और बहुत ज़्यादा बदलाव उनमें आता है। और ऐसे ही अगर हम हीलिंग पावर की बात करें तो बहुत सारी पावर्स हैं। अगर हम ऑरा हीलिंग की बात करें तो वो क्या है?
देखिए, ऑरा हीलिंग को इस माध्यम से समझा जा सकता है कि लोग भगवान बुद्ध के बारे में कहते हैं कि उनका ऑरा फील्ड बहुत ज़्यादा था, इतना ज़्यादा था कि एक डाकू उस ऑरा फील्ड के प्रभाव में आते ही उसका रूपांतरण हो गया। यह उनके उस एनर्जी का, ऑरा फील्ड का प्रभाव था। तो यह ऑरा फील्ड उसी प्रकार से कार्य करता है कि जब व्यक्ति गंगा जी के किनारे आता है तो आते ही मन शांत हो जाता है, उसके सारे दुर्गुण दुर्-, दुर्भावनाएं सब स्वतः ही नष्ट हो जाती हैं। ठीक उसी प्रकार यह एनर्जी फील्ड है जो प्रत्येक व्यक्ति का, किसी का कम होगा, किसी का ज़्यादा होगा, लेकिन व्यक्ति जप तप करके, आसन प्राणायाम और मुद्रा बंध का अभ्यास करके, गायत्री का जप करके या किसी भी मंत्र का जप करके अपने एनर्जी फील्ड को बढ़ा सकता है। अपने भीतर के भाव को, जो उसके दुर्भावनाएं हैं, वह नष्ट जब होगा तो उसका एनर्जी फील्ड बढ़ेगा, अन्यथा वह व्यक्ति भीतर ही भीतर जलता, चिढ़ता, कुढ़ता रहता है और अपने एनर्जी फील्ड को स्लो कर लेता
अच्छा, अगर मैं पूछना चाहूँ कि ऑरा हीलिंग से आप अपने आप में क्या-क्या बदलाव कर सकते हैं तो उसका आंसर क्या होगा?
है। ऑरा हीलिंग से आप जो कुछ भी चाहें, मन चाहा, सब कुछ आप पा सकते हैं। इस हीलिंग को करके अपने चक्रों को ठीक रख करके, चूंकि व्यक्ति का विचार यहीं से आता है, तो आपका एनर्जी लेवल जितना पुष्ट होगा उतना ही
एनर्जेटिक पावर आप महसूस करेंगे।
पावर फील करेंगे और उसको अचीव करने में, आपको अपना गोल अचीव करने में ईजी हो जाता है।
तो जैसे ऑरा हीलिंग की हमने बात करी, ऐसे ही ऑरा क्लिनजिंग की भी बात होती है, तो इन दोनों का क्या कनेक्शन है और ऑरा क्लिनजिंग का क्या मतलब है?
देखिए, अभी गंगा जी के किनारे हैं, जैसा आप लोग जब देख रहे हैं कि यहाँ पर जितने भी लोग जो गंगा जी में डुबकी लगा रहे हैं, ये सब ऑरा क्लिंजिंग है।
अच्छा,
ये अपने आप में ही गंगा जल में जो औषधीय गुण हैं उसमें डुबकी लगाने मात्र से ही जो नकारात्मक ऊर्जा शक्ति है यह नष्ट हो जाता है। अक्सर लोग कहते हैं कि गंगा स्नान करने से पाप धुलता है। यह पाप तो मन का है कि व्यक्ति की जो वृत्तियां हैं, उसके भीतर जो लोभ है, क्रोध है, राग है, द्वेष है, यह नष्ट होगा जब चित्त स्थिर होगा। इसमें डुबकी लगाने से एनर्जी फील्ड बढ़ेगा और क्लींजिंग होगी और व्यक्ति एकदम ऊर्जावान होकर के।
अब बात गंगा में नहान की आई तो आ, मेरा एक सवाल आपसे रहेगा कि अक्सर सब मानते हैं कि गंगा में नहाने से पाप धुल जाते हैं और गंगा को मोक्षदायिनी कहा जाता है, तो इसको आप थोड़ा सा क्लियर कर दीजिए, क्या क्या सच में गंगा में नहाने से पाप धुलते हैं?
निश्चित रूप से गंगा में स्नान करने से पाप धुलता है। यह यहाँ पर देख लीजिए कि जितने भी लोग गंगा जी के किनारे हैं, यह सब शत प्रतिशत इसका उदाहरण है कि किस प्रकार से यह देखें कि जब निगेटिव एनर्जी हमारे मन के भीतर जो राग द्वेष है, यह जब हम डुबकी लगाते हैं, जो निगेटिव एनर्जी है यह सब शांत हो जाता है, यह सब नष्ट होता है, चित्त शांत होता है। और जैसे ही चित्त शांत होगा तो व्यक्ति जो चाहता है वह सब कुछ उसे मिल जाता है।
जी, जैसे कि अब ये तो गंगा की बात हुई, हम वापस हीलिंग पे आते हैं क्योंकि हीलिंग पावर आजकल बहुत ही ज़्यादा अगर हम कहें कि ट्रेंडिंग में है, हर व्यक्ति करना चाहता है और इन सब पावर के बारे में जानना भी चाहता है। अगर हम बात करें तंत्रा हीलिंग की और मंत्रा हीलिंग की, ये दो अलग-अलग तंत्रा मंत्रा अलग-अलग वर्ड्स हैं, लेकिन इन दोनों का कनेक्शन क्या है और एक-एक करके आप डिस्क्राइब करिए कि दोनों चीज़ होती क्या है।
देखिए, यह जो तंत्र है, यह तंत्र एक सिस्टम है समझने के लिए। जो सात चक्र हैं, इन चक्रों की एक आकृति है, इसका अपना एनर्जी फील्ड है, यह किस किस ऑर्गन को प्रभावित कर रहा है। ठीक उसी प्रकार से हम जब मंत्रों के साथ इसकी शक्ति को जब जागृत करते हैं, जब एक्टिवेट करते हैं, तो व्यक्ति उस उसमें परिवर्तन होता है, वह फील करता है कि हमारा वह चक्र एक्टिवेट हुआ।
परिवर्तन में
लेकिन मॉडर्न मेडिकल साइंस कहता है कि ये ग्लैंड्स हैं, हम भी उसको चक्र या ग्लैंड्स जो कुछ भी कहें, both are similar, purpose same है कि ग्लैंड्स को एक्टिवेट करता है। तो जब हम प्राणायाम जब करते हैं, जैसे कपालभाति करते हैं, तो कपालभाति करने से मूलाधार चक्र से लेकर के विशुद्धि चक्र, आज्ञा चक्र, सहस्त्रार चक्र तक एक्टिवेट होता है। ठीक उसी प्रकार से हम धीरे धीरे सनही सनही जब आगे की ओर जब बढ़ते हैं, तंत्र की जब बात जब आती है तो वह तंत्र जो है वह सिस्टम है। लोगों को यह समझना पड़ेगा कि तंत्र का मतलब सिस्टम से है, उस
ऑरा से है,
ऑरा से है कि किस प्रकार से इस सिस्टम को बनाया गया और किस प्रकार से व्यक्ति इसको समझे सहजता पूर्वक और उसको अपने ऊपर लागू करे किसी उपयुक्त आचार्य के माध्यम से।
जी जी। तो महाराज जी, अगर अब ये सवाल सब मुझसे ये पूछेंगे कि आप सारा, आप हमें पावर्स के बारे में बता रही हैं, लेकिन हम सब अगर ये करना चाहें तो हम, हमें कहाँ जाना चाहिए, ये सारी चीज़ें हम कहाँ से सीख सकते हैं, तो आप इसके बारे में थोड़ा सा बताइए, क्योंकि बहुत सारी चीज़ें हैं जो लोग जानना चाहते हैं लेकिन जान नहीं पाते, उन्हें एग्जैक्ट जगह नहीं पता होती। तो
देखिए, इसके लिए तो आजकल भिन्न भिन्न प्रकार के लोग हैं, अपनी अपनी विधियां हैं लोगों के सुनने, सोचने, समझने की। तो अपने नज़दीक में जो कोई भी आचार्य हैं उसका एक विशिष्ट है कि वह व्यक्ति कैसा होना चाहिए, आचार्य का गुण और धर्म कैसा होगा। क्या वाकई में यह परीक्षण करें कि उसके चेहरे पर वह तेज ओज है क्या, उसके वाणी भाव में वह संस्कार दिख रहा है क्या, वह ऊर्जा शक्ति दिख रही है क्या। जो ऊर्जा शक्ति जो पॉजिटिव लोग होंगे, जिनके पास कुछ होगा वही आपको कुछ दे सकता है। तो स्वयं में अगर यह एनर्जी नहीं है, व्यक्ति खुद ही उसके चेहरे पर वह संस्कार, वह तेज ओज नहीं दिख रहा है और वह कह रहा है कि हम आपको हीलिंग कर रहे हैं, हम अपनी ऊर्जा शक्ति दे रहे हैं, तो जिस जो खुद ही कंगाल है वो दूसरे को क्या अमीर बना सकता है।
जी महाराज जी, इस बीच मेरा एक सवाल है कि बेशक मैं आपसे बहुत छोटी हूँ, लेकिन आपके फेस पे एक अलग ही तेज है जो कि हम लोगों के फेस पे नहीं दिखता, इसका क्या कारण है?
नहीं, देखिए, यह कोई आ, ऐसा भी नहीं लगता है कि इसमें कुछ आ, <laughs> तो निश्चित रूप से यह मेकअप तो एक आर्टिफिशियल है, फैब्रिकेटेड है।
मेकअप किया।
जो इनर मेकअप है, जो व्यक्ति का, जो व्यक्ति लोभ में, क्रोध में, राग में, द्वेष में, ईर्ष्या में, वैमनस्यता में जलता रहता है, यह विचार भीतर से आता है। यही अष्टांग योग में यम और नियम में है कि व्यक्ति सुचितापूर्वक अपने जीवन शैली को रखे, शौच, संतोष, तप, स्वाध्याय, ईश्वर प्राणिधान में रहे, सत्य, हिंसा, अस्तेय, ब्रह्मचर्य और परिग्रह का पालन करेगा तो निश्चित रूप से उसके चेहरे में तेज ओज बढ़ेगा, उसकी ऑरा फील्ड एनर्जी लेवल उसका बढ़ेगा। यह भीतर का है, इनर डिसिप्लिन है। इसको लागू करने के लिए निश्चित रूप से गौ, गंगा, Gita, गायत्री के नज़दीक जो आएगा वह इसको प्राप्त करेगा। गुरुजनों के संपर्क में जो आएगा, जो आचार्यजनों के संपर्क में आएगा और उस साधना को जो शालीनतापूर्वक अनुशासनात्मक अनुशासनात्मक तरीके से जो एडॉप्ट करेगा, जो सीखेगा, वह सब कुछ पा सकता है।
वही, क्योंकि जो भी कुछ आता है आपके अंदर, आपको ही बदलाव करना होता है, चाहे वो योग के माध्यम से करें, धार्मिक अनुष्ठानों के माध्यम से करें, लेकिन बदलाव तो आप ही ला सकते हैं। महाराज जी, हम आगे चलेंगे और ये जानेंगे कि आपने अभी हीलिंग पावर के बारे में बताया और हम सभी जानते हैं कि हिंदू धर्म में मंत्रों का क्या महत्व है। मंत्रा हीलिंग आजकल बहुत सुनने में भी आता है और लोग करते भी हैं। मंत्रा हीलिंग के बारे में अगर हम डीप में जानना चाहें तो थोड़ा सा आप उसके बारे में बताइए।
देखिए, मंत्र की अपनी शक्ति है, हर मंत्र के अपने अपने इष्ट हैं।
उसका पर्पस है। जब हम हीलिंग की बात जब करते हैं तो हीलिंग के लिए हम यहाँ से बैठे-बैठे किसी भी व्यक्ति को, बीमार व्यक्ति को भी हील कर सकते हैं। यह बहुत आसान है, बहुत सरल है, बहुत स-, सहज है, लेकिन इसके लिए संकल्प की ज़रूरत होती है। हम अपने संकल्प के माध्यम से कि जिस प्रकार से एक छोटे बच्चे को जब चोट लगती है और बच्चा जब रोता है और माँ उसके सिर पर हाथ रखती है और फूंक मारती है, बच्चा थोड़ी देर में शांत हो जाता है। ठीक इसी प्रकार से इस मंत्र की शक्ति है कि जो हम अपनी एनर्जी को प्रेषित करते हैं, अग्रेसित करते हैं, आगे की ओर देते हैं टेलीपैथी के माध्यम से या सामने बिठा करके इस एनर्जी फील्ड को अपनी हथेली के माध्यम से, चूँकि यह जो हथेली है यही ऊर्जा शक्ति का रिसीवर भी है और गिवर भी है, तभी हम ज्ञान मुद्रा लगाते हैं। और ज्ञान मुद्रा में जैसा मैंने पह-, पहले भी बतलाया है कि यह किस प्रकार से आपकी हस्तरेखाओं को प्रभावित करती है, हस्त मुद्राएं, और किस प्रकार से आपके भाग्य को बदलती है। आप जो कुछ भी चाहते हैं वह आपको मिलता है। तो यह हीलिंग, यही एनर्जी रिसीवर है, यही गिवर है। जब भी हम किसी को स्पर्श करते हैं, प्रणाम करते हैं, पैर छूते हैं, तो वह एनर्जी हम रिसीव कर रहे होते हैं। जब हम आशीर्वाद देते हैं तो हम अपनी एनर्जी दे रहे होते हैं। लेकिन इसके लिए व्यक्ति को गुड रिसीवर बनना पड़ेगा। यदि कोई अकर में खड़ा हो और वह का-, वह चाहे कि कोई मुझे हील कर दे, आशीर्वाद दे दे, वह फलित नहीं होगा जब तक कि वह शांत चित्त होकर के नहीं बैठेगा।
जी, तो महाराज जी, जैसे आपने बोला कि मंत्रों की शक्ति होती है, जिसको हम योग पावर भी बोल सकते हैं, मंत्रों की शक्ति, या लेकिन कुछ चीज़ें इसमें बहुत ही ज़्यादा बड़ी हो गई हैं जो लोगों को नहीं पता। जैसे अगर मैं ये बात करूं योग निद्रा की, ये चीज़ें हर कोई नहीं समझ पाता, तो थोड़ा सा आप अगर डिस्क्राइब कर देंगे तो हमारे दर्शकों को भी थोड़ा क्लियर हो जाएगा कि योग निद्रा होती क्या है।
देखिए, यह योग निद्रा है कि जब हम छोटे-छोटे थे, अब आजकल की माताएं तो वैसा या दादी नानी वो नहीं करती हैं, लेकिन ऐसा सबको करना चाहिए कि जब हम छोटे थे तो बचपन की जब तीन चार वर्ष की उम्र की सारी बातें, सारी कहानियाँ याद होती हैं, तो उस समय बच्चे को सुलाने के माध्यम से, गोद में लेकर के, लोरी गाने के माध्यम से, किस्सा कहानी के माध्यम से माता पिता, दादा दादी, नाना नानी, मासी बुआ, या उसमें वो कमांड फीड करती थी, वह सारे संस्कार देती थी जो आज तक उस बच्चे के मन में अब बड़ा हो गया, बूढ़ा हो गया, फिर भी वह अमिट रहता है। वह योग निद्रा है, साइकोसोमेटिक डिसऑर्डर को दूर करता है, मन के विचारों को दूर करता है कि व्यक्ति किस प्रकार से अपने आप को शारीरिक, मानसिक, आध्यात्मिक रूप से स्वस्थ र-, रख सके। और योग निद्रा में हम कभी भी कोई भी कमांड किसी में भी फीड कर सकते हैं। इसलिए आज तक यह जितने भी जो नार्को टेस्ट वगैरह है वह योग निद्रा पर आधारित है।
जी, अच्छा,
निश्चित रूप से उसमें उसको उस अवस्था में ले जाया जाता है मेडिसिन दे करके, ताकि व्यक्ति वह सच ही बोलेगा, सच ही एक्सेप्ट करेगा। यह नार्को टेस्ट जो है वह सेम है, see it's very similar to yog nidra.
तो योग निद्रा में हमने ऐसा देखा है, सुना है, आत्मसात किया है और लोगों को कराता भी हूँ। चूँकि मैं जेलों का कार्य करता हूँ तो कैदियों में जो कमांड फीड करना होता है, वह फीड जो होता है वह योग निद्रा में, जब व्यक्ति योग निद्रा के माध्यम से जब बिल्कुल एकदम संज्ञा शून्य जब हो जाता है, तब हम जो कमांड देते हैं वह उसके भीतर जाता है, स्थापित हो जाता है।
महाराज जी और भी बात करेंगे, गंगा का पवित्र घाट है, थोड़ा चल लेते हैं, देख लेते हैं गंगा का घाट। चलिए आइए आइए। वो महाराज जी, कल कल बहती हुई गंगा है, पतित पावनी गंगा है और गंगा के किनारे आके एक अलग ही सुकून मिलता है। तो गंगा में डुबकी लगाना योग जैसा ही है?
निश्चित रूप से जो डुबकी हम योग में लगाते हैं, यह गंगा जी में डुबकी लगाने से सेम ही उससे भी कई सौ गुना ज़्यादा लाभ मिलता है। चूँकि यह मुक्तिदायिनी है, मोक्षदायिनी है और इसमें जो औषधीय गुण हैं माँ गंगा में, यह इसमें डुबकी लगाने मात्र से ही आप देखेंगे कि व्यक्ति के मन का जो भाव है, जो दुर्भावनाएं हैं, सब शांत हो जाती हैं और वह जो चाहता है, उसका जो संकल्प है, वह शत प्रतिशत पूर्ण होता है। ऐसा यह सारे के सारे लोग जो देख रहे हैं यहाँ पर, यह सब इसी उद्देश्य से यहाँ पर आते हैं, अपने एनर्जी फील्ड को बढ़ाने के लिए, रिचार्ज करने के लिए, उस कॉस्मिक एनर्जी को रिसीव करने के लिए जो यहाँ पर मिल रहा है।
महाराज जी, हम गंगा के किनारे और योग की बात कर रहे हैं और एक ऐसे योग की बात कर रहे हैं जिसके बारे में आजकल बहुत कम लोग जानते हैं। योग सब जानते हैं, योग करना भी सबको आजकल आता है और जब से प्रधानमंत्री ने योग को बढ़ावा दिया है हर कोई जागरूक भी हो गया है। लेकिन योग की कुछ ऐसी ऐसी चीज़ें हैं जो आप हमें बता रहे हैं, तो उसी के, उसी को आगे ले जाते हुए मैं अब ये जानना चाहूँगी कि अंतर योग क्या होता है, इसकी क्या शक्ति है?
अंतर और मौन, आंतरिक रूप से मौन हो जाना। मौन तो सब लोग करते हैं, बहुत सारे लोग हैं जो मौन व्रत का अनुपालन करते हैं, लेकिन आंतरिक रूप से मौन हो जाना यह अंतर मौन है। जब व्यक्ति के सारे भाव, सारे विचार जब सुनने की शक्ति, समझने की, विचार करने की, जारा गर्मी, भूख प्यास, निद्रा तंद्रा, भय क्रोध, आलस्य, जब सब कुछ मिट जाए तब व्यक्ति प्रवेश करता है अंतर्मौन में। अंतर्मौन की साधना के लिए मैं आजकल जो देख रहा हूँ कि लोग, बहुत लोग हैं जो अभ्यास में जाते हैं विपासना के लिए। निश्चित रूप से वह एक सहज सी विधि है जहाँ पर जा कर के लोग अभ्यास करके उस अंतर्मौन में प्रवेश कर सकते हैं और इससे जो आंतरिक ऊर्जा शक्ति जो बढ़ती है वह असीमित है।
जी, तो अगर मैं और बात करूं कि हमने हीलिंग की बात करी, अंतर मौन की बात करी, तो कहते हैं कि मौन रहा जा सकता है, मौन रहना भी एक शक्ति है, एक पावर है, उसके बारे में अगर आप थोड़ा बताएं।
अभी हम जो देख रहे हैं, जो अब मैं जो बोल रहा हूँ, इसमें हमारी शारीरिक ऊर्जा शक्ति का, मानसिक ऊर्जा शक्ति का क्षय हो रहा है। लेकिन जिस स्थान पर हम खड़े हैं यहाँ पर वह क्षय नहीं हो रहा है, मल्टीप्लाई हो रहा है। चूँकि यह ऐसी यहाँ का जो एनर्जी फील्ड है, जो ऊर्जा शक्ति है, यह हमारे एनर्जी लेवल को घटा नहीं रही है, बढ़ा रही है। तो व्यक्ति वैसी जगह पर अपनी ऊर्जा शक्ति का सदुपयोग करे, न कि दुरुपयोग। व्यक्ति जो हमारा शास्त्र कहता है कि दूसरों की निंदा करना या गुणगान करना, निंदा और स्तुति, यह दोनों ही अच्छा नहीं है। तो व्यक्ति ऐसा न बोले, मौन में रहे, तो निश्चित रूप से वह अपनी एनर्जी लेवल को सेव कर सकता है। जिस प्रकार हम पैसे को सेव कर सकते हैं, करते हैं, ठीक उसी प्रकार से अपनी एनर्जी का सेविंग भी, ऊर्जा शक्ति का संचय भी बेहद जरूरी है।
जी अ, महाराज जी, मैं फिर उसी बात पे आऊँगी कि आपने कहा मंत्रों की, मंत्रों में बहुत पावर होती है और मंत्रा हीलिंग है, मंत्रा की शक्ति है, लेकिन योग और मंत्र का एक दूसरे से क्या संबंध है और योग मंत्र में कितना योगदान रखते हैं?
मंत्रों की शक्ति। देखिए, एक है कि व्यक्ति कोई भी भोजन कर रहा है, रोटी चावल दाल सब्जी, लेकिन साथ में दही भी हो, थोड़ी चटनी भी हो, थोड़ा अचार भी हो, तो क्या होता है, भोजन का स्वाद और बढ़ जाता है। ठीक यह इसी प्रकार से है कि जब हम योग साधना जब कर रहे होते हैं और साथ में जब मंत्र की शक्ति भी जुड़ गई, तो व्यक्ति शारीरिक रूप से, मानसिक रूप से, आध्यात्मिक रूप से प्रबुद्ध हो जाता है और धीरे-धीरे वह बुद्ध के मार्ग पर, शुद्ध होने के मार्ग पर बढ़ जाता है।
तो योग की अपने आप में ही एक अलग शक्ति है, एक अलग पावर है। महाराज जी, गंगा किनारा है और लोग स्नान भी कर रहे हैं, सुबह सुबह हुई है। हम अगर हीलिंग पावर की बात करें तो चक्रा हीलिंग एक चीज़ आपने जो बताई, उसके बारे में मैं थोड़ा और जानूंगी। और चक्रा हीलिंग और मंत्र, ये दोनों क्या हैं?
निश्चित रूप से यह बहुत ही प्रभावशाली है। जब हम चक्रों की बात करते हैं तो सात चक्र हैं, सात चक्रों के अलग-अलग बीज मंत्र हैं। जब हम उन चक्रों को एक्टिवेट करने की बात करते हैं तो उस बीज मंत्र के जप के साथ उन चक्रों को एक्टिवेट करने में सहायता मिलती है, उन ग्लैंड्स को जागृत करने में सहायता मिलती है। तो जैसे हम मूलाधार की बात करें तो मूलाधार चक्र का बीज मंत्र है यम, स्वा-, स्वाधिष्ठान चक्र का बीज मंत्र है रम, मणिपुर चक्र का बीज मंत्र है हम। तो यह इस प्रकार से जो बीज मंत्रों का
शक्ति जो पावर है।
जो शक्ति है वह आगे की ओर, ऊपर की ओर यह बढ़ती है और इन बीज मंत्रों के जाप से ऊपर तक आते ओंकार में प्रवेश करता है, जिसको कहा गया है एक ओंकार सतनाम। यह उसी प्रकार से है कि सब कुछ प्रणव है। ओंकार बिंदु संयुक्तम नित्यम ध्यायन्ति योगिनः कामदम मोक्षदम चैव ओंकाराय नमो नमः। यह जो प्रणव है, जो ओंकार है, यह संपूर्ण कामनाओं को पूर्ण करने करने वाली है। यह मोक्ष, जैसे गंगा जी में डुबकी लगाने से मोक्ष का मार्ग प्रशस्त होता है, ठीक उसी प्रकार ओंकार उपासना से, ओंकार सा, साधना से व्यक्ति अपने सब कुछ को पा सकता है। वह जो कुछ भी चाहता है वह अचीव कर सकता है।
तो महाराज जी, मैं एक दो अगर बीज मंत्र आपसे पूछूं कि एक दो बीज मंत्र क्या है तो आप।
देखिए, जो चक्रों का बीज मंत्र है वह है लम, वम, रम, यम, हम और ओम, अ, उ और म। यह सात चक्रों के साथ बीज मंत्र हैं और इन बीज मंत्र के अभ्यास से व्यक्ति जो चाहे वह पा सकता है। संपूर्ण शारीरिक आरोग्यता, मानसिक आरोग्यता और आध्यात्मिक पथ पर चलने के लिए उसका मार्ग प्रशस्त हो जाता है। व्यक्ति सतत निरंतर उसी दिशा में इसी अविरल धारा की तरह बहता जाता है।
महाराज जी, ये तो आपने मंत्रों के बारे में बता दिया, लेकिन मंत्रों का प्रभाव क्या होता है? और मैं स्पेशली पूछना चाहूंगी आपसे, गायत्री मंत्र क्यों किया जाता है और इसका प्रभाव क्या है?
बहुत अच्छा सवाल है कि व्यक्ति जब जप करते हैं, जब पूजा पाठ करते हैं, जब डुबकी लगाते हैं, वह क्यों करते हैं, उसका कुछ पर्पस है। तो उस पर्पस को हम संकल्प के रूप में लेते हैं कि व्यक्ति का संकल्प होता है। तो ठीक इसी प्रकार गायत्री का संकल्प है कि इस पर कई सारे रिसर्च भी हो चुके हैं कि जब व्यक्ति या कोई भी बच्चा या किसी भी उम्र के लोग अपने मानसिक रूप से यह संकल्प लें कि अपने अध्ययन, बोध एवं बुद्धि के प्रसुप्त द्वारों को खो-, खोलने हेतु गायत्री का जप करें ग्यारह बार प्रातःकालीन सोकर उठते ही बिस्तर पर ही। ठीक उसी प्रकार है महामृत्युंजय मंत्र का संकल्प, अपने शारीरिक मानसिक स्वास्थ्य, ऊर्जा एवं शक्ति के लिए महामृत्युंजय मंत्र का जप ग्यारह बार और अपने त्रिविध पाप ताप, अपने जीवन में जो भी दुर्गति है उसको नष्ट कर उस पर विजय प्राप्त कर शांति एवं समस्वरता स्थापित करने हेतु माँ दुर्गा के बत्तीस नामों का जप प्रातःकालीन कोई भी व्यक्ति यदि ऐसा करे तो वह संपूर्ण कामनाओं को जो उसकी है वह प्राप्त कर सकता है। उसका जीवन सुखद हो जाएगा, सरल हो जाएगा, जो उसके जीवन में कष्ट हैं वह सब दूर हो जाएंगे।
कष्ट से मुझे याद आता है कि आजकल कोई भी ऐसा नहीं कि जिसके जीवन में कुछ ना कुछ कष्ट ना हो। तो यहीं से शुरू करूंगी कि अगर कोई मन को शांत करना चाहता है, मन को एकचित करना चाहता है, तो वो कौन सा मंत्र करे जिससे मन शांत रहे?
कुछ भी नहीं, उसे सिर्फ दो मिनट से पाँच मिनट तक का महामृत्युंजय मंत्र का जप करे या गायत्री का करे या ओंकार उपासना करे, ओंकार नाद ओम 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 लगातार सतत निरंतर दो मिनट से पाँच मिनट तक वह करे। फिर दो मिनट शांत होकर के बैठे, दोनों हथेली ज्ञान मुद्रा में लगा करके या अंजलि मुद्रा में या चिन्ह मुद्रा में, निश्चित रूप से उसका चित्त शांत हो जाएगा और वह जो कुछ भी चाहेगा वह भी उसे मिलेगा।
आप बहुत ही अच्छी अच्छी चीज़ें हमें बताते हैं। तो अब हम आ जाते हैं आम ज़िंदगी की ओर, आगे बढ़ते हैं। योग सब करते हैं और सब करना चाहते हैं, उसके बारे में हमने बहुत जान लिया, लेकिन अब मैं जानना चाहूँगी कि महिलाएं हैं जो हाउसवाइफ हैं या वर्किंग वुमेन हैं, सब कहीं ना कहीं तो आ, काम को लेके चिंतित रहती हैं, परेशान रहती हैं। घर का भी काम एक काम है और ऑफिस का भी काम एक काम है, तो ऐसे में आप उनके लिए क्या टिप्स देना चाहेंगे?
देखिए, माताओं के लिए हैं कि वह पूरे घर को एक हेल्दी लाइफ स्टाइल, शारीरिक, मानसिक, आध्यात्मिक वही देती हैं। तो उनका किचन हेल्दी किचन हो, सबसे पहला सूत्र। हेल्दी किचन होगा तो घर में सब लोग आरोग्य होंगे, आरोग्यता प्राप्त होगी। ठीक उसी प्रकार है कि जब वो भोजन बनाती हैं तो बनाते समय कोई भजन गाते हुए, कोई मंत्र जाप करते हुए जब आप भोजन बनाते हैं तो वही प्रसाद बन जाता है। उसमें वो उस मंत्र की शक्ति निहित हो जाती है। जो व्यक्ति वह खाएगा, जो वह प्रसाद लेगा, वह शत प्रतिशत स्वस्थ ही रहेगा। तो निश्चित रूप से भोजन बनाते समय अपने विचारों को शुद्ध रखें। कोई भी घर में किसी भी कारणवश यदि राग है, द्वेष है, कुछ मन में ऐसे विचार आते हैं, यह आएगा, इसको कोई रोक नहीं सकता, लेकिन इन विचारों को रोकने के लिए मन न चाहे फिर भी थोड़ा सा अभ्यास जब करेंगे, थोड़ा सा जप कर लें मानसिक रूप से जो भी आपके इष्ट हैं, तो वह शक्ति उसमें निहित हो जाएगी, आपका मन का भाव विचार भी ठीक हो जाएगा।
ये तो हो गई गृहिणियों की बात, जो भी घर में खाना सभी महिलाएं बनाती हैं, लेकिन जो वर्किंग वुमेन होती हैं, ऑफिस जाती हैं, उनका स्ट्रेस थोड़ा, घर को भी संभालना है, घर में भी कई तरह की चैलेंजेस हैं और ऑफिस में भी, तो ऐसी स्थिति में वो क्या करें?
देखिए, ऐसी स्थिति में सबसे पहली समस्या आती है महिलाओं के लिए, खास करके जो किचन में भी और ऑफिस में भी सारा कार्य उनका आगे झुकने वाला होता है, तो इसलिए back pain, slip disc, sciatica pain, migraine, cervical spondylitis और गायनिकोलॉजिकल डिसऑर्डर, हार्मोनल इम्बैलेंसिंग, यह सबसे ज़्यादा बढ़ गया है। तो इसलिए उनको वैसे अभ्यास करने चाहिए जो पीछे झुकने वाला है, जो साइड बेंडिंग है, और उनको खास करके दो मिनट का ध्यान, दो मिनट का आसन, दो मिनट का प्राणायाम निश्चित रूप से अपने जीवन शैली में जोड़ें, चाहे भोजन करने से पहले या नहाने से पहले या ऑफिस में भी बीच में before lunch, before breakfast, evening में बिफोर डिनर कर लें, लेकिन दो दो मिनट अपने लिए ज़रूर निकालें, चूँकि आपके गुड हेल्थ की रिस्पॉन्सिबिलिटी आपकी अपनी है, इसके लिए कोई पड़ोसी नहीं आएगा आपके बदले में योग करने के लिए।
तो महाराज, ये तो महिलाओं की बात हो गई। अगर मैं पुरुषों की बात करूं तो आजकल पुरुष भी कम परेशान नहीं है अपनी हेल्थ को लेके। अक्सर आपने देखा होगा कि जो पुरुष वर्ग है उनका पेट बहुत आगे निकल आता है और वैसे शरीर पतला है लेकिन पेट तोंद जिसको बोलते हैं वो बाहर निकल गई है, ऐसी स्थिति में क्या किया?
यह इसके लिए है, यह वात पित्त और कफ जो त्रिदोष है यह कुपित हो गया, तो उसके लिए व्यक्ति जब अपने लाइफ स्टाइल में कोई भी एक, चाहे वह प्रातःकालीन या सायंकालीन का सैर करे या वह आसन प्राणायाम का अभ्यास करे, मुद्राबंध का अभ्यास करे, अपने आहार को ठीक रखे, अब उसकी निद्रा अच्छी आए तो निश्चित रूप से उसको लाभ मिलेगा।
तो और ये तो हो गया पुरुष की बात। अब हम आते हैं बच्चों पे, जो बहुत सारे बच्चे हॉस्टल गोइंग होते हैं, हॉस्टल्स में रहते हैं, तो उनकी लाइफ स्टाइल बहुत चेंज हो जाती है और उनका जो अगर हम उनको मानसिक जो उनका तनाव है वो भी थोड़ा सा अलग होता है।
बहुत सुंदर।
जी।
देखिए, यह जो मानसिक रोग है, जो मानसिक तनाव है, यह साइकोसोमेटिक डिसऑर्डर आजकल खूब बढ़ गया है। तो इसके लिए जो ब्रेन में एक हार्मोन है मेलाटोनिन और सेराटोनिन, यह किस प्रकार यह हार्मोन का सेक्रेशन होता है। जब हम रात्रि को सोते हैं तो रात में जब मध्य रात्रि होती है उस समय मेलाटोनिन का हार्मोन का सेक्रेशन होता है, डीप स्लीप होता है रात्रि के 12 से 2 बजे के बीच में। तो जो भी व्यक्ति या बच्चे जब रात में मोबाइल फ़ोन पर लगे होते हैं और 2 बजे के बाद उन्हें नींद नहीं आती है, तो यह जब नींद नहीं आती है तो उनका साइकिक स्लीप बिल्कुल बदल सा गया। यह ठीक होगा तो उसके लिए जो भ्रामरी प्राणायाम है, दोनों कानों को बंद करके भ्रमर गुंजन करते हैं, इसका 5 से 7 बार अभ्यास करें, मेलाटोनिन सेराटोनिन हार्मोन्स का सेक्रेशन होने लग, लगेगा और यह जो तनाव है, जो स्ट्रेस, डिप्रेशन, एंजाइटी, इंसोम्निया, यह सब कुछ दूर हो जाएगा। और कुछ नहीं, सिर्फ 2 से 3 मिनट का भ्रामरी प्राणायाम बच्चों से कराएं, बड़ों से कराएं, बूढ़े से कराएं, जिनको भी नींद नहीं आती है, बेस्ट टिप्स भ्रामरी प्राणायाम।
जी, तो महाराज जी अगर हम आगे भी बात करें कि आजकल बहुत ज़्यादा स्ट्रेस भी बढ़ गया है, लोग डिप्रेस्ड भी होने लगे हैं, बहुत ज़्यादा डिप्रेशन बढ़ चुका है, लेकिन और इसमें ये भी कहा जा सकता है कि रातों को नींद नहीं आ रही है लोगों लोगों को, लाइफ स्टाइल पूरी चेंज है, सुबह चार बजे तीन बजे सो रहे हैं, तो ऐसी स्थिति में क्या करना चाहिए?
देखिए, यह जो दिनचर्या जो बदली है, यह जो बॉडी क्लॉक है, यह बॉडी क्लॉक नाइट शिफ्ट करने के कारण या जगने के कारण, या जब शुरुआत इसकी होती है कि जब हम जब मोबाइल फ़ोन्स को जब देखते हैं तो उस रील्स की आदत, मैंने कई बार इस प्रयोग को देखा है कि जब व्यक्ति का वह समय जो डीप स्लीप का है, जो मेलाटोनिन सेराटोनिन हार्मोन्स के सेक्रेशन का है, उस उस समय वह व्यक्ति जग रहा होता है, या बातचीत करने में या चैट करने में या अपने ऑफिस के कार्यों में, तो वह उस व्यक्ति को सुनिश्चित कर, करना पड़ेगा कि मुझे चाहिए क्या, गुड हेल्थ चाहिए या पहले गुड वेल्थ चाहिए। यह व्यक्ति छांट ले, पहले चयन कर ले, गुड वेल्थ चाहिए, वेरी गुड, फिर गुड हेल्थ पाने के लिए वो सारे वेल्थ को उसमें खर्च करना पड़ेगा।
ऐसा ही हो रहा है। तो इसके लिए बेहद ज़रूरी है इस सूत्र के साथ कि पहला सुख निरोगी काया के सूत्र को लोग फॉलो करें। दूजा सुख तो है ही, तीजा भी है, लेकिन हम पहले सुख की बात जब करते हैं तो गुड हेल्थ की बात हमारे शास्त्रों में बतलाई गई है, हमारे ऋषि मुनियों ने बताया है। तो इस गुड हेल्थ के लिए ही यह तमाम लोग यहाँ पर जो योग, ध्यान, आसन, प्राणायाम या आध्यात्मिक जगहों की यात्रा है, वहाँ पर लोग जाते हैं और अपने आप को रिचार्ज करते हैं।
तो महाराज जी, हमने सबकी बात कर ली, पुरुषों की, महिलाओं की, बच्चों की, लेकिन अब बात आती है बुजुर्ग की, जो रिटायरमेंट हो के घूम, सुबह आपने देखा होगा कई बुजुर्ग जो रिटायर्ड हो गए हैं वो सुबह वॉक करते हैं, तो उनके लिए अगर आपके पास कोई टिप्स हो तो।
देखिए, रिटायरमेंट का जो कॉन्सेप्ट है यह सिर्फ भारत देश में ही देखा गया है, पश्चिम में ऐसा नहीं है। तो यहाँ पर मानसिक रोगियों की संख्या आप जब देखेंगे तो बढ़ गया है। तो पार्किंसन की बीमारी जो होती है वह क्यों होती है कि व्यक्ति 60 साल की उम्र के बाद तब तक वह वर्किंग था, ऑफिस में कार्य वो कर रहे थे,
अब एकदम से काम छूट गया,
छोड़ दिया, छूटा नहीं है, उन्होंने छोड़ दिया। अब वो कहते हैं कि अब मुझे आराम करने का वक्त आ गया, तो मन ने सोचना बंद कर दिया, दिमाग जो पहले सोचा करता था। तो इस पर यह रिसर्च देखा गया है कि जिन जिन लोगों की पावर सीज हो गई, रिटायरमेंट यानी पावर सीज होना, या बच्चों ने पावर सीज कर लिया, वह पार्किंसन के रोगी होंगे। इसलिए मैं तमाम उन युवाओं से यह रिक्वेस्ट ज़रूर करता हूं कि अपने माता-पिता का पावर सीज ना करें, उनको वो पावर दे करके रखें ताकि वह शारीरिक रूप से, मानसिक रूप से बीमार न हों। अगर वह पावर में रहेंगे तो निश्चित रूप से उनका ब्रेन वर्किंग करता रहेगा। और आपने जैसे ही उन्हें बिठा दिया कि अब तुम बैठ जाओ, अब तुम रिटायर हो चुके हो, अब तुम किसी काम के योग्य नहीं हो, यह ठीक नहीं है उनके good health, good mental state के लिए, गुड फिजिकल स्टेट के लिए।
तो महाराज जी, अगर अ, कोई चाहे, मतलब अब हम सभी की बात कर रहे हैं, अंत की ओर चलेंगे कि हमें फिट रहना है, अच्छे से रहना है, मन को शांत करना है, तमाम परेशानी है उसको थोड़ा आती है परेशानी, ज़िंदगी है, लेकिन वो बिल्कुल ही अपने को टच नहीं करने, ऐसे में कोई आपके पास टिप्स हो तो बताइए।
देखिए, प्रकृति के करीब आएँ, प्रकृति के गोद में जाएं कि प्रकृति ने जो कुछ भी हमें दिया है इसका उपभोग कैसे करें। यह व्यक्ति के घर से आजकल लोग टोटके बतलाते हैं कि घर का नल जो है वो टप टप करके पानी न चुए, इससे घर के पैसे जो है वो नष्ट हो रहे हैं।
जाने लगेंगे जी।
जब ऐसे टोटके को जोड़ा गया तब लोगों ने पानी, जल संरक्षण की बात आई है, लेकिन यह तो पहले से ही शास्त्रों में वर्णित है कि प्रकृति को नष्ट न करें। प्रकृति की प्रदत्त जितनी भी चीज़ें जो मुझे मिली है, जो हम सबों को मिली है, इसका उपभोग कैसे करना है यह बेहद समझना जरूरी है। उसका दुरुपयोग न करें, सदुपयोग करें। यह न समझें कि यह जो चीज़ें हैं हम इसका, इसको नष्ट होने दें, नष्ट कर दें। जो भी व्यक्ति इस भाव में रहता है, जैसे हम पानी का ग्लास लेते हैं, आधा ग्लास पानी पिया, छोड़ दिया, बॉटल में छोड़ दिया, यह निश्चित रूप से व्यक्ति के जेब पर भी असर डालता है।
अच्छा।
और मुझे लगता है कि शायद इसीलिए इस प्रकार का उसमें टोटका जोड़ा गया है ताकि प्रकृति जल संरक्षण हो सके।
वही वही बात है कि किसी ना किसी चीज़ की कोई ना कोई तो बात होती ही है। अब उसको आप तंत्र विद्या में ले लो, मंत्र विद्या में ले लो या योग से कर लो।
यह निश्चय यह ठीक ऐसे ही है कि आपने बिंदी लगा रखी है, हमने तिलक लगा रखा है, ये आज्ञा चक्र को एक्टिवेट करता है, तो हैप्पी हार्मोन्स का सिक्रेशन होता है।
जी जी।
अक्सर लोग बच, बचपन में भी यहाँ पर दबाव डाला करते थे। यह जो आज्ञा चक्र और बिंदु चक्र का स्थान है, जो गले में पहनने का है, जो बाजू में पहनने का है, जो रिंग पहनने का है, इन सबों का आधार है वैज्ञानिकीय तथ्य हैं और इन तथ्यों पर शत प्रतिशत आधारित है। हम आगे इस पर फिर कभी चर्चा करेंगे, क्योंकि यह बहुत लंबा विषय है कि किस प्रकार से कैसे हम लोगों का जो यह जनेऊ पहनने का है, जो बिछुआ पहनने का है और इसके क्या-क्या लाभ हैं, पार्टिकुलर कौन सा ऑर्गन, कौन सा नस उससे प्रभावित हो रहा है और यह किस प्रकार से आपको गुड हेल्थ देता है, गुड वेल्थ देता है, गुड फिजिकल स्टेट देता है, गुड मेंटल स्टेट देता है, गुड स्टेटस देता है। यह सिर्फ सुंदरता के लिए ही नहीं होता कि हमने कान छिदवा करके कुंडल पहन लिए, यह संस्कार है, यह सोलह संस्कारों में आता है।
तो निश्चित ही हम अगली बार आप हमें समय दीजिएगा तो हम इस पे बात ज़रूर करेंगे। अब जाते जाते आप हमारे दर्शकों को एक मैसेज दे दीजिए कि वो अपनी ज़िंदगी को आसान बनाने के लिए क्या करें।
यह आसान बना, बनाने का मूल मंत्र है कि आप अनुशासन को, जो यह अनुशासन शब्द है, जो डिसिप्लिन है, जो शासन है, यह पहले स्वयं का करें, अपने मन का करें, अपनी वृत्तियों का करें, इन सबों को अनुशासित रखें, यह आपके कंट्रोल में हो। क्योंकि यह आपका जो मस्तिष्क है, जो चित्त है, जो मन है, जो बुद्धि है, यह यदि आपके नियंत्रण में नहीं है, किसी और के नियंत्रण में चला गया तो निश्चित रूप से आप बीमार होंगे ही होंगे, शारीरिक रूप से भी बीमार होंगे, आर्थिक रूप से, मानसिक रूप से, सामाजिक रूप से आप अस्वस्थ हो जाएंगे और फिर आप दौड़ते रहेंगे कभी डॉक्टर के पास, किसी वैद्य के पास, किसी नीम हकीम के पास। तो ऐसा स्वयं में यह आपके भीतर ही है कि आप इसको अपने भीतर के अनुशासन को जागृत करें, अनुशासन में अपने मन को रखें, काबू में रखें और संपूर्ण आरोग्यता को प्राप्त करें।
जी बिल्कुल, क्योंकि खुद में बदलाव बहुत ज़रूरी है। अगर आप में बदलाव होगा जब ही आपका जीवन बदल पाएगा। Ashutosh Ji Maharaj, आपने इतना अच्छी अच्छी चीज़ें बताई और योग के बारे में हम इतना कुछ नहीं जानते थे और निश्चित ही हमारे दर्शकों को बहुत ही लाभ मिलेगा इन सभी चीज़ों से। अगर आप इन सभी चीज़ों के बारे में और अधिक जानकारी चाहते हैं तो हमें कमेंट ज़रूर करें और जाते जाते हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, क्योंकि आगे भी हम आशुतोष महाराज जी को बुलाते रहेंगे। बहुत बहुत धन्यवाद महाराज जी आपका।
अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया हो तो हमारे चैनल Jeevanjali को सब्सक्राइब करें।